हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब लोग तो ये कुछ बातें वो आप ध्यान रखना एक्जाम से पहले ठीक है तो मैं आपको बता देता हूँ ये लिखी हुए वैसे अभी सबसे में जो चीज है वो आपको क्या करना है कि आपको कैस सब्जेक्ट का ध्यान रखना है कि आपकी सब सब्जेक्ट को कितना टाइम दोगी ठीक है तो ये चीज का अपको ध्यान रखना है और आपको कौन सा पहले करना है ये अभी आप डिसाइड कर लो वहां क्या होता है जैसे सबसे पहले खुलता ही रीजनिंग है तो रीजनिंग खुलते ही होगा क्या कि आपको ऐसे लगए कि यारी जैसे फॉर एग्जेंपल आप मैथ करते हो तो तो वहां पजल आसान दिखिए तो वहां चेंज कर लोगे तो फिर माइंड के लिए हिसाब से आपको ऐसे हो जैगा है यार मुझे वह करना चाहिए तब मैथ तो इसलिए पहले ही डिसाइड कर लेना क्या करोगे ठी यह तो जो भी आपको सट बैठे वो रखना और एको स्किप करते टाइम अपने इगो को अपने साइड में रखना स्किप जब कोशन क्या होता है कई बार अपन को लगता है कि यार जैसे पजल बनाई ठीक है दो बार मैं नहीं बन रही तो कोई दिक्कर नहीं है असी कोशें है असी में से आपको साथ ही करने एक बार के लिए आप यह सोच के चलो कि हम साथ पिचपन भी करते हो तो पिचपन भी एक्क्यूरेसी के साथ में जैसे लाजश शिफ्ट मैं यह आगे बाद बताऊँगा आपको ऐसे रखना है कि भाई पिचपन भी यदि मैं अच्छे से क कर लेना अभी तक जितने भी आपने मूख दियें उनको एक बार रिवाइज निकाल लेना कल के टाइम पर या तो आज निकाल लेना या कल निकाल लेना उसको रिवाइज कर लेना रिवाइज का मतलब यह है कि उनकी डियाई देख लेना कि हां कैसे कैसे सौल की थी और अर् बेसिक तो यह सारी बेसिक चीज़े थी और दूसरा फॉर्मुला इन सब फॉर्मॉला को एक पेस पे लिख लो ताकि आपको क्या है लास्ट टाइम पेर रिवाइस करने में काम आए कि आपको हां कुछ ऐसे चीज होती है जो आपके बेसिक होती है कि भाई मेर को यह चीज ऐस आपको एक मोग अभी जैसे दो तीन दीन में आपको क्या करना एक मोग जब आपकी शिफ्ट है उस टाइमिंग पे आप एक मोग लगाया करूं ठीक है जिससे आपको थोड़ा क्या है एन्वायर्मेंट उस टाइप का मिलने लग जाए एक दम कहते हैं आपको फिर आइडिय परैधाय विड़ा Migants किसी ने 65 कर दिना तो आपको वो ने शोचना है क्योंकि जैसे सिफ्ट बढ़ेगी तो पेपर का लैवल थोड़ा सा मोडरेट यह ठीक है और वो पेपर का लैवल किया है हो जाता है किसके अंदर नॉर्मिलाइजेशन के अंदर ठीक है तो आपको ऐसे नहीं सोचना है कि किसी ने 65 कर दी है आप जैसे फॉर एक्जामपल आपकी स्टेंथ ही पिच्पन की थी आप 65 के लिए गए आप 50 तक ही रह गए ठीक है क्योंकि जल्दी जल्दी करने के ज़कर में मिस्टे में आया है ओल्मोस्ट आपको फोर शिफ्ट में मिलेगा हाँ वह है कि पांच पांच नंबर का आजगल चेंज हो जाता है कि जैसे कई जगह पर क्या करते थे पहले क्या होता है जैसे अर्थमेटिक लास्ट यह दस दस का आया था ठीक है कैसले डियाई चली थी पूरे दिन कि यह कैसले डियाई चली थी पांच नंबर की और कहीं कहीं पर क्या हुआ था कि यह कैश्ट ना ओके क्या हुआ था पंदरा नंबर का अर्थमेटिक हो गया था ठीक है बैस इतना सा चेंज था पाकी रोंग नंबर सीरी चल रही थी और अटेम्ड वाला मैंने आपको बता जाएंगे इस चीज़ का आपको ध्यार रखना है ठीक है और सबसे चीज़ बताओं आप सब से बैस्ट हो ठीक है यह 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 देखो आपने इतनी मेनत की है इतने दिन लगके के और मोस्त अपने चलो दो महीं दो मन्त ही आपने मोग दिया लगा तरब पर सब ने अपनी मैन तो यह सारी चीज़े बतानी थी और एक चीज़ और बता रहा हूं जाते-जाते कि अभी जैसे आपको बता था प्राइम बड़नल पीडिया फोर्स मिल रहा था वह 586 रूपीज में मिल रहा था ठीक है अब तक का लोवस्ट प्राइज इससे पहले इतने में नहीं मिल रहा थ ठीक है जो भी यह का फॉर्म भरना चाहते हैं उसका जो भी था कि मतलब जिता ही प्लान है प्री और मेंस का इंदीर इंग्लिश लैंगेज मिलेगा और वीडियो सॉलिशन वनियर की वैलेडिटी के साथ में जो इतने का प्लान मिले तो वह इसके अंदर इंक्लूड कर दिय है ठीक है तो जिसको भी लेना हो तो आप ले लेना ठीक है वैसे ट्रिपल सिक्स का है आप को लगाओगे जीम ट्वैल तो आपको ट्वैल प्रसेंट एक्स्ट्रा ओफ मिल जाएगा इसके ओपर और वो 586 का मिलेगा यदि आपको भी नहीं लेना तो कोई चक्रनिया आपका क्या है जैसे आपको कुछ को तया previous हुजाते दो साल फीज़ साल हो गेख तो इनको नहीं चाहिए उनके लिए क्या करो कि जो भी आपके आस पास में उनको बतादो कि ययद पीजी टारग collaboration के लिए इसके अंदर कि जिसके और आर्थ में के कोशन हो गये सारा कुछ 1919 होता है जाएगा एक्जाम वाइस सेक्शनल वाइस एक्षाम वाइस सब का वीडियो सुलूशन है ठीक है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रहा हूं और बाकी आप जब लो तो जी एम ट्यूल कोड लगा लेना तो बाकी ओल दी बैस्त है सब को अच्छे से सब बैस् में तो बैस यह बोलूँगा कि भई अपने उपर कॉन्फिडेंस रखना ठीक है और यह मत सोचना किया मुझसे ज्यादा यह लोग है यह वहां पर एक्जाम में जो पैनिक कर गया उसका पेपर रह जाता है ठीक है फिर वो कहते हैं वह आपको 45 मिनट आपको अच्छे से आउट हो तो आप मेंसे इंस्टाग्राम पे पूसकते हो ठीक है इंस्टाग्राम क का यही ऑपना परिज है और वहां पर मैं अपना करेंट ए जो तो आप उसमें क्या है कि वह जैसे जी टवंटी एक साथ में शेर कर दूआ अपॉइंटमेंट्स एक साथ शेर कर दूआं तो आप वहां से यह सब चीजें आप ले सकते हो ठीक है मतलब कि आप स्क्रीन शूट ले लोगे तो आपके काम आजाएगा ठीक है और रिवाइस करने के भी काम आएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई